दोस्तों, मैं vikram prasad balliawala USA से बोल रहा हूँ। मार्च तेरह करीब दस दिन के बाद में 2022 में अमेरिका में daylight saving time start होगा। ये हर एक साल चेंज होता है, दो बार साल में। ये वाला जो है ये मार्च वाला है daylight saving time. इसमें क्या होता है कि जो क्लॉक होती हैं एक घंटा आगे बढ़ाया जाता है। तो जिस दिन ये बढ़ने वाला है उस दिन दो बजे करीब एक घंटा टाइम बढ़ाया जाएगा। कहने का मतलब कि अगर दो बजा है तो तीन बजे का टाइम हो जाएगा। तो ये क्यों किया जाता है अमेरिका में, मोस्ट states में जो हैं, आ, ये कभी-कभी बहुत पेक्यूलियर लगता है लोगों को, विदेश के लोगों को, कि ये है एक्चुअली क्या सिस्टम, भला की क्या सिस्टम है, जो कि लोग साल में दो साल करने, दो बार करने के लिए तैयार रहते हैं अमेरिकन लोग। तो ये याद रखिएगा कि जैसे हम बोले हैं कि ये daylight saving time होता है और इस साल 2022 में मार्च तेरह को पड़ा है। और मार्च तेरह को ये होगा कि ये संडे रहेगा और दो बजे क्लाक आदमी बदलेगा। तो इसमें क्या होता है कि कहा जाता है you know one hour forward, और फॉल में फिर होता है नवंबर छः को होगा 2022 में, उसको एक घंटा पीछे किया जाता है, तो इसको कहा जाता है Fall backward. इसको अभी जो है ये Spring का आने वाला है, तो कहते हैं कि Spring forward, और you know जो Fall का होता है उसको कहते हैं Fall backward. तो ये दो बार साल में होता है और लोगों को ये बहुत पेक्यूलियर लगता है। लेकिन क्या होता है फ़ायदा इसका कि जो Spring वाला जो है ये मार्च वाला, उसके होने से डे लाइट इतना होता है कि उसमें इलेक्ट्रिसिटी वगैरह की बहुत बचत होती है और इसके फ़ायदे बहुत होते हैं, जो कि है अगर आपको देखना हो ज़्यादा इसके बारे में डिटेल तो आप ज़रूर किसी साइट पर जाके देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में मेरे को यही कहना है कि देखिए कैसा लगता है कि ये क्रेजी सिस्टम है। You know मार्च में you know one hour clock को बढ़ाना और फिर फॉल में एक घंटा पीछे करना। लेकिन दोनों में यही फ़ायदा है कि देखिए उसमें डे लाइट सेविंग की टाइम होती है, इलेक्ट्रिसिटी की सेविंग होती है, तो इसके फ़ायदे बहुत हैं, नुकसान कोई नहीं है। और लोग यहाँ अमेरिका में सभी लोग यूज़ हो गए हैं इस सिस्टम को, तो इसीलिए आप उसको स्ट्रेंज नहीं समझिएगा। लेकिन मेरा यही कहना है कि देखिए अगर आपको स्ट्रेंज लगे कि पूरा कंट्री के लोग कैसे हैं अमेरिका में कि दो दो बार इस तरह के खेल खेलते हैं, और <laughs> ये लगता है कि खेल ही है, लेकिन ये खेल नहीं है, ये एक सिस्टम है जो कोई देश को बहुत फ़ायदा करता है। तो मैं इस वीडियो को यहीं स्टॉप करूँगा, इतना ही कहने के लिए बहुत है। इससे ज़्यादा मेरे को इलाबोरेट करने का कोई फ़ायदा नहीं है इस डे लाइट के बारे में, न उसको हिस्ट्री देने की ज़रूरत है कि कब शुरू हुआ, कैसे कब तक चलेगा, और कुछ लोग इसको अपोजिशन करते हैं कि नहीं। ऑफ कोर्स कुछ लोग सोचते हैं कि ये बड़ा न्यूसेंस है, लेकिन देखिए अभी तक ये सिस्टम चल रहा है और अगर आगे जा कर के ये सिस्टम ख़त्म हो जाए तो ये कहना बहुत मुश्किल है कि ख़त्म होगा क्या होगा। देखिए कोई चीज़ अमेरिका में फिक्स नहीं है, कोई भी चीज़ बदल सकती है, रूल बदल सकते हैं, लेकिन मोस्टली जो बड़े कांस्टेंट सिस्टम है, तो मैं तो यही कहूँगा कि आप वीडियो को वॉच करके अपना कमेंट भेजें ताकि मैं समझूं कि हाँ ये अमेरिका के बारे में जो हम आपको इन्फॉर्मेशन कुछ दे रहे हैं ताकि आप समझें कि अमेरिका में कुछ कैसे कैसे सिस्टम है। तो अभी तो आपको हम ये भी नहीं बताएँ कि अमेरिका में लोग राइट में हाईवे पर और रोड में लोग राइट को ड्राइव करता है, जबकि इंडिया में लोग लेफ्ट ड्राइव करता है। तो उसके बारे में हम फिर कभी बाद में बात करेंगे। लेकिन और एक तो और है कि अमेरिका में पाउंड का सिस्टम चलता है, तौलने के टाइम में पाउंड और पानी का लीटर में चलता है, जबकि इंडिया में किलोग्राम का सिस्टम चलता है और माइल का सिस्टम चलता है। तो ये बड़े पेक्यूलियर लगते हैं इंडियन लोगों को, या हम लोग भी जब शुरू में आए तो हम लोगों को लगा यही कि ये तो बड़ा वियर्ड सिस्टम है। इलेक्ट्रिक स्विचेस का भी यही है कि आप ऊपर करेंगे you know तो ऑन होगा और नीचे करेंगे तो वो ऑफ़ होगा। तो आई थिंक हमको <laughs> अभी आई होप कि हमको याद है ये वाला इलेक्ट्रिक स्विच वाला जो हम आपको अभी बोले हैं तो वो भी बहुत सा ऑकवर्ड लगता है विदेशियों को। और तो मैं आपसे फिर बात करूँगा। Meanwhile thanks for watching my video.